इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के जिला बरेली से सामने आ रही है, जहां पीलीभीत बाईपास पर शनिवार सुबह करोड़ों के प्लाट पर कब्जे को लेकर हुई गैंगवार के बाद एसएसपी घुले सुशील चंद्रभान का तबादला हो गया है. उन्हें लखनऊ में एसटीएफ का प्रभारी बनाया गया है, जबकि उनकी जगह पर ips anurag arya को बरेली की कमान सौंप दी गई है. अनुराग आर्य इससे पहले आजमगढ़ में एसपी के पद पर तैनात रहे हैं. एसएसपी के तबादले के पीछे गैंगवार को मुख्य वजह माना जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से दिन दहाड़े पीलीभीत बाईपास पर फिल्मी स्टाइल में गैंगवार के दौरान कई राउंड फायरिंग, आगजनी और एक घंटे तक बवाल हुआ था, उससे पुलिस की काफ़ी किरकिरी हुई थी. शहर में कानून व्यवस्था पर भी सवाल खड़े हो रहे थे. शासन से भी पूरे मामले की रिपोर्ट तलब की गई थी. इस बड़ी घटना के बाद इज्जतनगर थाने के इंस्पेक्टर समेत 7 पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया था. वहीं ऊपर के अफसरों तक इसकी आंच पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही थी. घटना के 3 दिन बाद एसएसपी के तबादले को उसी से जोड़कर देखा जा रहा है. उधर बरेली के नए एसएसपी अनुराग आर्य के सामने अब शहर में तेजी से फल फूल रहे लैंड सिंडिकेट से निपटने की बड़ी चुनौती रहेगी, क्योंकि पुलिस भूमाफिया और नेताओं के गठजोड़ से पूरा नेक्सस चल रहा है. ऐसे में वो इस पर क्या कार्रवाई करेंगे, इस पर सभी की निगाहें रहेंगी.